Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with B.Ed second semester subject teaching of social science. तो teaching of social science जो हम अपना सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, इसके अंदर हमने लास्ट वीडियो देखी थी कि जो डिफरेंस है social science और सोशल स्टडीज़ के बीच में, वो बेसिकली है क्या, difference between social science and social studies. और आज का हमारा टॉपिक है उसका नेक्स्ट टॉपिक सामाजिक अध्ययन या फिर विज्ञान शिक्षण के उद्देश्य व लक्ष्य, यानी कि difference between objectives and aims of social science. क्या क्या डिफरेंस है ऑब्जेक्टिव्स में और social science के एम्स में। ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं? ऑब्जेक्टिव्स यानी कि उद्देश्य, यानी कि जो उद्देश्य हैं वो हमारे छोटे लेवल पर होते हैं, हम उनको छोटे लेवल पे अचीव करते हैं। और जो एम्स होते हैं यानी कि जो हमारे लक्ष्य होते हैं वो बड़े लेवल पे होते हैं। छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव्स को मिलाकर ही एक बड़ा एम तैयार होता है, मतलब एक एम पर हम पहुंचते हैं छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव्स को लेके। तो बेसिकली आगे हम देखेंगे कि ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और एम्स क्या हैं, उद्देश्य और लक्ष्य। तो पहला हम देखेंगे इसके अंदर उद्देश्य अल्पकालीन होते हैं, मतलब जो उद्देश्य हैं सामाजिक विज्ञान के वो अल्पकालीन होते हैं। और लक्ष्य क्या होते हैं? लक्ष्य जो है वो दीर्घकालीन होते हैं। अल्पकालीन मतलब कम आ, कम स्तर पे होते हैं और कम समय लेता है उद्देश्य, और जो लक्ष्य हैं वो दीर्घकालीन होते हैं, मतलब ज़्यादा समय के लिए होते हैं। सेकंड पॉइंट है हमारा इसके अंदर उद्देश्य के उद्देश्य का आकार जो है वो मनोवैज्ञानिक होता है, मतलब साइकोलॉजिकल होता है। और लक्ष्य जो है, लक्ष्य का आधार दार्शनिक होता है, मतलब फिलोसॉफिकल होता है। तो इसमें क्या डिफरेंस है? एक साइकोलॉजिकल है, एक फिलोसॉफिकल है, और एक कम आ, कम समय लेता है, एक ज़्यादा समय लेता है। नेक्स्ट हम देखेंगे थर्ड पॉइंट, उद्देश्य कक्षा, विद्यालय या शिक्षण संस्थान तक ही सीमित है, मतलब जो उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव्स है, वो कक्षा तक, विद्यालय तक और शिक्षण संस्थान, मतलब टीचर्स टीचिंग जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं वहाँ तक ही सीमित है। और लक्ष्य जो है वो संपूर्ण शिक्षा या शैक्षिक प्रणाली तक सीमित है, सीमित रहते हैं, मतलब संपूर्ण शिक्षा प्रणाली आ जाती है आपके लक्ष्य के अंदर कि आपको कुछ अचीव करना है अपर लेवल पे। फोर्थ हम देखेंगे उद्देश्य समय सीमा के अंदर प्राप्त किए जाते हैं, मतलब जो उद्देश्य हैं वो समय सीमा, कम समय लेते हैं, समय सीमा के अंदर ही प्राप्त किए जाते हैं और समय परिवर्तन के साथ बढ़ते रहते हैं। और इसमें फोर्थ है हमारा लक्ष्य जीवन के उद्देश्य के सहगामी होते हैं, मतलब जो लक्ष्य हैं वो जीवन के उद्देश्य के सहगामी होते हैं जिन्हें प्राप्त करना संपूर्ण अध्ययन का उद्देश्य होता है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर उद्देश्य वांछित दिशा में व्यवहारिक परिवर्तन के लिए बालकों को प्रेरित करते हैं। और नेक्स्ट है हमारा लक्ष्य का निर्धारण बालक के व्यवहार के वांछित परिवर्तन लाने के लिए किया जाता है, मतलब लक्ष्य का जो होता है वो निर्धारण किससे होता है? बालक के व्यवहार में वांछित परिवर्तन, मतलब चेंजेस लाने के लिए। सिक्स पॉइंट है हमारा इसके अंदर उद्देश्य की प्राप्ति पाठ्य सामग्री के स्वरूप एक शिक्षक के प्रयास पर निर्भर करती है, मतलब जो शिक्षक है उसके प्रयास पर, उसके ट्रायल्स पर निर्भर करती है। और लक्ष्य की प्राप्ति के लिए शिक्षक, विद्यालय प्रशासन एवं समाज तीनों का उत्तरदायित्व होता है, मतलब इन तीनों की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो बच्चे के भविष्य को और अच्छा बनाए। सेवन्थ है उद्देश्य विषय की उद्देश्य विषय की विषय वस्तु, मतलब जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो उसका जो कंटेंट है, उसकी जो पुस्तक है, विषय वस्तु है, एवं शिक्षण अधिगम क्रियाओं के चयन में सहायक होते हैं। और लक्ष्य क्या है? लक्ष्य विषय की विषय वस्तु की चयन में अधिक सहायक होते हैं। आगे हम देखेंगे इसके अंदर मेन ऑब्जेक्टिव्स इसके क्या क्या हैं, मतलब जो हमारे इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो बेसिकली क्या क्या हैं। Objectives of social science, मतलब ऐसे कौन कौन से उद्देश्य हैं social science के जो हमारे लिए उपयोगी हैं। तो फर्स्ट है हमारा इसके अंदर मानसिक शक्तियों का विकास करना, मतलब social science से क्या होता है, मानसिक शक्तियों का विकास होता है, to development of mental abilities. Second है हमारा मनोवैज्ञानिक विकास करना, यानी कि साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट। तो ये इस तरीके से क्या होता है, हमारी मनो जो मनोविज्ञान है, साइकोलॉजिकल आपका जो माइंड स्ट्रक्चर है उसका डेवलपमेंट होता है। थर्ड है हमारा इसके अंदर व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास, यानी कि all round development of personality. Fourth है हमारा इसके अंदर सहयोग की भावना का विकास, यानी कि development of a sense of cooperation, मतलब कॉपरेट करते हैं आप किसी के साथ भी, किसी भी कार्य में कॉपरेट करके चलते हैं, आपके सेंसेस का यूज़ करके, आपकी इमोशंस, आपके इमोशंस का यूज़ करके, तो इस तरीके से आपका क्या होता है, आपके सेंसेस का डेवलपमेंट होता है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर आर्थिक क्षमता का विकास करना, मतलब development of economic economic capacity, मतलब जो आपकी इकोनॉमिक कैपेसिटी है, आपकी आर्थिक क्षमता है, उसका और ज़्यादा विकास करती है सामाजिक विज्ञान। सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर भौगोलिक वातावरण की जानकारी प्रदान करना, मतलब जिस क्षेत्र की जानकारी आपको चाहिए, जिस ज्योग्राफिकल एरिया की जानकारी आपको चाहिए, उस ज्योग्राफिकल एरिया की भौगोलिक वातावरण की जानकारी आपको सामाजिक विज्ञान देता है, यानी कि to provide knowledge about geographical environment, मतलब जो ज्योग्राफिकल एनवायरनमेंट है, पर्यावरण है किसी भी जगह का, उसकी नॉलेज आप यहाँ से यानी कि सामाजिक विज्ञान से ले सकते हैं। सेवन्थ है आपका इसके अंदर संस्कृति की जानकारी प्राप्त करना, यानी कि टू प्रोवाइड कल्चरल नॉलेज, मतलब आपको किसी भी जगह का कल्चर अगर आपको पता करना है कि इस जगह का क्या कल्चर है, या आप इस चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं, उत्सुक हैं, आपके अंदर कुछ क्यूरियोसिटी है कि आप इस जगह के, जैसे कि मान लीजिए आप दूसरे स्टेट के कल्चर्स को जानना चाहते हैं, तो आप सामाजिक विज्ञान के ज़रिए वहाँ के भौगोलिक क्षेत्र के बारे में पूरा टोटली इंक्वायरी कर सकते हैं, टोटली सारी नॉलेज ले सकते हैं, उसकी संस्कृति के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं, टू प्रोवाइड कल्चरल नॉलेज।
और ये किसके द्वारा मिलती है? सामाजिक विज्ञान के द्वारा। एट्थ है हमारा इसके अंदर सामाजिक चेतना का विकास, यानी कि to development of social consciousness. तो इससे क्या होता है? सामाजिक चेतना का विकास होता है, आपकी सोशल कॉन्शियसनेस का विकास होता है। नाइन्थ है हमारा इसके अंदर लोकतांत्रिक मूल्यों का विकास करना। जैसा कि आपको पता ही है कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ कितनी इंपॉर्टेंट है, तो इससे आपका क्या होता है? डेवलपमेंट होता है, डेवलपमेंट ऑफ डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ किससे होता है? सामाजिक विज्ञान यानी कि social science से। टेंथ है हमारा इसके अंदर राष्ट्रीय एकता का विकास करना, मतलब डेवलपमेंट ऑफ नेशनलिज्म। तो नेशनलिज्म जो राष्ट्रीयवाद है, राष्ट्रीय एकता है, उसका विकास करना किसके द्वारा? सामाजिक विज्ञान के द्वारा। ये तो ये कुछ आपके टेन पॉइंट्स थे, टेन आपके ऑब्जेक्टिव्स थे सामाजिक विज्ञान के, जो सामाजिक विज्ञान पढ़कर आप इन चीज़ों को गेट कर सकते हैं। इन चीज़ों, ये सामाजिक विज्ञान आपको ये सारी नॉलेजेस प्रोवाइड कराता है और उसके उद्देश्य यही होते हैं कि इन सारी चीज़ों के बारे में आपको ज्ञान हो। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, पूरा टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा कि एम्स में और ऑब्जेक्टिव्स में क्या फ़र्क होता है। एम्स जो होते हैं वो बड़े लेवल पर होते हैं और जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो आपके छोटे लेवल पर होते हैं। कुछ ऐसे ऑब्जेक्टिव्स को मिला के, मतलब छोटे-छोटे ऑब्जेक्टिव्स को मिलाकर ही आप एक बड़ा गोल, बड़ा एम हासिल करते हैं। जैसे कि आप क्लासरूम में छोटे-छोटे ऑब्जेक्टिव्स को कि आपको बच्चों को अच्छे से पढ़ाना है, उसको उनको स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड कराने हैं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स के द्वारा आपको उनको पढ़ाना है। तो ये आपके उद्देश्य होते हैं छोटे-छोटे कि आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं। और आपका मेन एम क्या है कि बच्चे को आपको उसका all over, all over development करना है, ऑल राउंड उसका डेवलपमेंट करना है, सर्वांगीण विकास करना है उसका। तो बेसिकली यही था आपका जो ऑब्जेक्टिव है और एम है। आई होप आपको पूरा टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। So please share with your your friends also. Thank you so much friends for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। And please press the bell icon for other notifications. Thank you so much.